बेले गुनेस एक ऐसी ओरत थी जिसने चंद कुछ पैसों के लिए अपने दोनों पती और बच्चों को मार डाला जी हाँ सई सुना आपने उसने अपने ही बच्चों को मार डाला तो चलिए जानते है और एक सीरियल किलर की कहानी जिसने लगबग 40 से जादा लोगों को बड़े ही बेहरेमी से मार डाला अगर आप सुनोंगे कि उसने किस बेहरेमी से लोगों को मार डाला तो आपकी रोंग्टे खड़े हो जाएंगे मैंने इससे पहले और एक serial killer जो मेथिनी पर वीडियो बनाई है ये वीडियो आप जरूर देखना तो चलिए दोस्तों जानते है रोंगटे खड़े कर देने वाले murders जो बेले गुनेस ने किये है पर उससे पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन जरूर प्रेस करना ऐसे ही amazing वीडियो देखने के लिए ये वीडियो लास तक जरूर देखना एक काफी amazing वीडियो होने वाली है बेले गुनेस नौर्वेजियन अमेरिकन सीरेल किलर है जिसका जनम 11 नौवेंबर 1859 को नौर्वे के सेलबु में हुआ और उसका असली नाम ब्राइन हाइल्ड पॉल्स डैटर स्टोर सेट था बेले 6 फीट लंबी और फिजिकली काफी स्ट्रॉंग थी 1884 में उसने मैड्स सोरेंसन से शादी की और उनके चार बच्चे थे पर साल 1900 में उसने अपने पहले पती सोरेंसन के साथ दो बच्चों को भी मार डाला और उनकी इंशुरेंस की सारी रकम जो की करीब 5000 डॉलर थी वो हासिल करने के बाद बेले अपने और दो बच्चों को साथ लेकर अमेरिका के इंडियाना चली गई और यहाँ उसने एक फार्म हाउस भी खरीदा और उसने तूरंथ ही अमिर लोगों को लुभाने के लिए न खोपड़ी की चोट के कारण नुत्य हो गई बेले ने कहा कि पीटर एक लंबे अलमारी पर किसी चीच को निकाल रहा था पर एक बड़ा सा ग्राइंडर उसके सिरुपर जा गिरा जिससे उसकी खोपड़ी को नुकसान पहुचा लेकिन असल में बेले नहीं उसे मारा था औ और उसने इस मर्डर को एक एकसिडेंट का रूप दे दिया था अगर एक बार कोई भी आदमी उसके फामोस में जाता था तो वो कभी वापस लोटकर नहीं आता था और रह समय तरीके से गायब हो जाता था और ये बहर एहम बेले उन्हें मार डालती थी और उनके सारे पैस बिस्तर पर मरे हुए पाए गए घर में एक महिला की सिरकटी लाश मिलने से कुलिस कर्मियों को बेले गुनेस के मरने का अंदेशा हुआ लेकिन बाद में जब उस लाश की लंबई नापी गई तो पता चला कि ये उसकी लाश नहीं है क्योंकि बेले गुनेस करीब 6 फीट क कम थी जब उसके घर के चानबिन की गई तो वहां से दरजनों कंकाल बरामद हुए और साइट पर आगे खुदाई और जाच से कई बोरे निकले जिनमें लोगों के सिर्फ हाथ पेर आदे कटूवे कंधे तो कभी बीना सिरकी लाशे कभी कंदों से हाथ काट दिये गए तो कभी पेरों को घुटनों से अलग कर दिया यह सब उन बोरों में पाया गया और इन सब को इस तरह बेले ने ही मारा था जिसकी वज़े से कहीं लोगों को आइडेंटिफा ही नहीं किया गया और रिपोट से पता चलता है कि बेले ने करीब 25-40 लोगों को मार डाला जिसमें जादा तो लड़के लोगे शामिल थे और बेले गुनेश ने उन लोगों को इस बहरे में से मारा कि उनकी अभी तक पहचान भी नहीं हुई पर उसमें बेले गुनेश की बोड़ी तो नहीं मिली हाला कि ये कभी नहीं पता चल पाया कि वो आखिर वक्त पर कहा गई क्या व जेले गुनेश की बारे में कॉमेंट में जरूर बताना और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना तो चले मिलते हो रेक ऐसी वीडियो के साथ तब तक के लिए जहिंद वंद मातरम